हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। समग्र शिक्षा के तहत कस्तूरबा विद्यालय से शिक्षक भर्ती का एडवर्टीजमेंट आया है, जिसमें अलग अलग विषयों में वैकेंसी है। 25 से लेकर 45 ईयर तक के कैंडिडेट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कुल पदों की संख्या कितनी है, आरक्षित रिक्त पदों की संख्या कितनी है, सैलरी, अनिवार्य शैक्षिक योग्यता के लिए जो है पूर्ण विज्ञापन देखेंगे, कैसे आवेदन करना है उसके लिए जो है चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे। वैकेंसी जिला अमेठी से जो है जारी की गई है। इसमें सब्जेक्ट आप देखें, सबसे पहले पूर्णकालिक शिक्षिका गणित की वैकेंसी है, विज्ञान की है, हिंदी संस्कृत की है, सामाजिक विषय की है, अंग्रेजी की है। उसके बाद जो है ये सब फुल टाइम टीचर्स हैं। और अंशकालिक शिक्षिका में कला, क्राफ्ट, संगीत की, स्काउट गाइड एवं शारीरिक शिक्षा की, कंप्यूटर शिक्षक की वैकेंसी है, लेखाकार की है और सहायक रसोईया की है। सभी में जो एज है वो 25 से लेकर 45 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकती हैं। सभी पदों पर केवल महिला कैंडिडेट ही आवेदन करेंगी। कुल रिक्त पद कितने हैं, तो कुल जो है यहाँ पर 20 पदों पर जो है वैकेंसी जारी हुई है। कैटेगरी जो है आप देख सकते हैं, जैसे कि गणित के लिए यहाँ पर देखें अनुसूचित जाति के दो पद हैं, अनुसूचित पिछड़ा वर्ग के दो पद हैं, तो इसमें सामान्य कैटेगरी का तो कोई पद नहीं है। एक पद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का अंशकालिक शिक्षिका कला, क्राफ्ट एवं संगीत में है। अब यहाँ पर देखें कुल रिक्त पदों की संख्या कितनी है, तो 20 यहाँ पर कुल पद हैं, इसमें आरक्षित रिक्त पदों की संख्या दी गई है, तो ये आपको देखना बेहद ज़रूरी है। जैसे कि पूर्णकालिक शिक्षिका गणित में यहाँ पर सामान्य कैटेगरी का कोई पद नहीं है। ईडब्ल्यूएस का जो एक वैकेंसी है वो अंशकालिक शिक्षिका कला, क्राफ्ट एवं संगीत में है। ठीक है, तो ये आप ज़रूर देखें, अगर आपकी वैकेंसी है इसमें तो ही आप आवेदन कर सकते हैं। सैलरी 24,200 प्रति माह रहेगा पूर्णकालिक शिक्षिका के लिए। अंशकालिक शिक्षिका की जो सैलरी है वो 12,181 है। साथ में आवास की सुविधा तो रहेगी ही, क्योंकि कस्तूरबा विद्यालय आवासीय विद्यालय है, रेजिडेंशियल स्कूल है। मैथ्स के लिए आप आवेदन कर रहे हैं, साइंस के लिए आप आवेदन कर रहे हैं, तो ग्रेजुएशन के साथ में बीएड या एलटी या इसके समकक्ष कोई योग्यता और उच्च प्राथमिक स्तर का टेट, ctet हो सकता है, आपके राज्य का टेट हो सकता है, u.p टेट हो सकता है। ऐसे ही साइंस के लिए भाषा में हिंदी और संस्कृत के लिए भी जो है यही है कि ग्रेजुएशन में कितनी परसेंटेज है आपकी, ये यहाँ पर नहीं शो है। तो कोई भी अगर 50% है या उससे कम है या उससे अधिक है, सभी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन बीएड और आपका उच्च प्राथमिक स्तर का टेट भी जो है क्वालिफाई होना चाहिए। सामाजिक विषय के लिए भूगोल, इतिहास और नागरिक शास्त्र में से किसी एक विषय से आपने जो है स्नातक यानी ग्रेजुएशन में आपके एक सब्जेक्ट ज़रूर हो इन तीनों में से, प्लस बीएड या एलटी और उच्च प्राथमिक स्तर का टेट, ठीक है। इसी तरीके से अंग्रेजी के लिए कला, क्राफ्ट, संगीत, गृह शिल्प विषय से प्रशिक्षित स्नातक हैं, बीएड किया है आपने तो आप जो है इसमें भी आवेदन कर सकते हैं। फुल टाइम टीचर्स को तो वहीं रहना होता है, रहने की सुविधा रहती है, लेकिन अंशकालिक शिक्षिका को जो है छुट्टी के बाद जो है घर जाना होता है। और स्काउट गाइड और शारीरिक शिक्षा के लिए बीपीएड, सीपीएड और डीपीएड वाले आवेदन कर सकते हैं। कंप्यूटर टीचर के लिए एनसीटीई से मान्य बीएड किया हो, समकक्ष एलटी या इसके अलावा अगर PGDCA, BCA, BSc computer science या फिर ग्रेजुएशन के साथ में डीओईएसीसी डोएक या समकक्ष संस्था से ओ लेवल ए लेवल का डिप्लोमा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। लेखाकार के लिए कॉमर्स वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। एमएस ऑफिस पर काम करने का ज्ञान भी ज़रूरी है। सहायक रसोइया एट्थ पास है और ये केवल इसमें एक वैकेंसी ईडब्ल्यूएस के लिए और अनुसूचित जाति के लिए दो वैकेंसी है, ठीक है। उसकी सैलरी भी अलग है, सहायक रसोइया की छः हज़ार चार सौ तैंतीस। तो वैकेंसी कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी जनपद अमेठी उत्तर प्रदेश से जारी की गई है और इसमें जो है कोई भी महिला कैंडिडेट आवेदन कर सकती हैं। अब कैसे आवेदन करना है, तो यहाँ पर जो है आपको आवेदन पत्र का प्रारूप मिल जाएगा नीचे ऑफिशियल वेबसाइट से, इसे आप डाउनलोड कर लेंगे, प्रिंट करके फिल करना है। फिल करके जो है अपने जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी लेनी है, सेल्फ अटेस्ट करना है, यानी उनके नीचे अपने खुद के साइन करने हैं, फ़ोटोग्राफ जो है इसमें लगा लेना है और आपको दिए गए एड्रेस पर भेज देना है। बाकी जो है यहाँ पर और भी पढ़ लें क्या लिखा हुआ है। ये जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर वैकेंसी होती है स्टार्टिंग में और उसके बाद जो है आपके पद को आगे बढ़ाते हुए जाते हैं, आपका काम जो है इनको संतोषजनक मिलता है तो इसमें विस्तार ये करते चले जाते हैं, ठीक है। कई जो कस्तूरबा विद्यालय में जो है जिनके पास छः छः साल का जो है अनुभव है वो इसी तरीके से जो है इन पदों पर बने हुए हैं, ठीक है। एड्रेस आपको ऊपर मिल जाएगा, कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी जनपद Amethi two two seven four zero nine Uttar Pradesh, ठीक है। लास्ट डेट क्या है इसमें, तो लास्ट डेट जो है आप देखें तेरह कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में ये वैकेंसी है और इसमें अंतिम तिथि जो है वो 25 अक्टूबर 2024 है। अंतिम डेट आप ध्यान में रखें, रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट ही करना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है जिला अमेठी की, और जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है और आपको एक ही जो है नोटिफिकेशन दिखेगा यहाँ पर नीचे, BSA vacancies in Kasturba Gandhi Awasiya Vidyalaya, बस इस पर आप क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, ये पेज आ गया आपके सामने, यहाँ पर व्यू पर क्लिक करेंगे तो केवल आप देख सकते हैं और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए क्लिक here to download, इस पर आप क्लिक कर लेंगे, ये पेज आएगा।
पेज नंबर फोर आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है, आवेदन पत्र के प्रारूप के लिए। तो जो भी कैंडिडेट आवेदन करने के इच्छुक हैं, आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank.